ये देखिए गाइज़ आपने डोसे बहुत प्रकार के खाए होंगे, चावल, दाल के डोसे, चावल के डोसे और भी कई प्रकार के डोसे खाए होंगे, सूजी के डोसे, मगर इस तरह के डोसे नहीं खाए होंगे जो हम बनाने जा रहे हैं। तो हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइज़ आज हम बनाने जा रहे हैं पीनट के डोसे, बहुत सॉफ्ट और बहुत ही यूनिक तरीके से। तो चलिए देखते हैं अपने पीनट के डोसे। तो ये देखिए, हाफ बाउल हमने पीनट भिगो दिया था, जो कि आप मुट्ठी से देखें तो दो मुट्ठी और स्पून से देखें तो चार से पाँच स्पून हमने पीनट भिगो दिया था लगभग चार से पाँच घंटे के लिए। तो देखिए मीडियम साइज़ के हमने दो आलू ले लिए हैं छोटे छोटे से, एक टमाटर हमने चॉप कर लिया। तो आलू और टमाटर को हम बिना पानी डाले ग्राइंड कर लेंगे, जिससे कि ये अच्छे से ग्राइंड हो जाए। तो देखिए अभी इसमें कुछ टुकड़े दिख रहे हैं, कोई नहीं, अभी हमें ये पीनट भी इसी में पीसनी है। तो क्योंकि हमें डोसे बनाने हैं इस वजह से हमें बारीक पेस्ट बनाना है। तो ये देख सकते हैं इसमें कुछ फ्लेवरफुल मसाले डालेंगे, जीरा, काला नमक, हाफ टेबल स्पून जीरा था, काला नमक स्वाद के अनुसार। ये मसाला है जो कि कचौड़ी का मसाला है, जो कि हमने होममेड मसाला बनाया था, ये हमने दिया है रेसिपी इसकी, तो आप लोग देख सकते हैं इसकी रेसिपी जो कि आप लोगों को हमने दी हुई है। तो ये देखिए, अगर ये मसाला ना हो तो कोई दिक्कत नहीं है, ये चाट मसाला, गरम मसाला, ये सारे मसाले ऐड कर लीजिए और इस मसाले को स्किप कर दीजिए। देखिए ग्राइंड कर दिया है, अब डाल देंगे इसमें मिर्च, और अच्छे से ये ग्राइंड नहीं हो रहा है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी भी डाल सकते हैं। तो ये देखिए चार से पाँच स्पून हम पानी ऐड करेंगे, जिससे कि आप स्मूथ पेस्ट बन जाए जैसा हमें चाहिए, क्योंकि अगर हम स्मूथ पेस्ट नहीं बनाएंगे तो डोसे अच्छे नहीं बनेंगे। और पानी ज़्यादा भी नहीं ऐड करना है, वरना हमारा ये जो बैटर है वो अधिक पानी वाला गीला बन सकता है। तो देख सकते हैं ये हमारा पिस चुका है अच्छे से। तो इसमें अब हम क्या डालेंगे, इसमें हम ऐड करेंगे बेसन। बेसन की जगह पर आप आटा ले सकते हैं इसमें बाइंडिंग देने के लिए, मगर हमने दिया है बेसन लगाया हुआ है। तो इसमें हम चार से पाँच स्पून बेसन ऐड करेंगे। तो ये देखिए पहले हम इस चार स्पून बेसन ऐड करेंगे, फिर देखेंगे इसकी क्वांटिटी कि हमें और कितना ऐड करना है बाइंडिंग लाने के लिए। तो देखिए चार स्पून हमने बेसन ऐड कर दिया, तो देख सकते हैं कंसिस्टेंसी ठीक है। हमने दो स्पून बेसन और ऐड कर लिया था, यानी टोटल मिलाकर हमने छः स्पून बेसन ऐड किया हुआ है। तो हम नमक डालेंगे। ये ध्यान रहे कि हमने चाट मसाले में नमक होता है और हमने काला नमक भी इसमें ऐड किया, तो उस हिसाब से नमक बैलेंस करते हुए डालना है हमको। और इसमें डालेंगे पानी। तो देखिए हाफ बाउल पानी ले लिया है। अब इसकी हम कंसिस्टेंसी सही करेंगे, जितना हमें बैटर चाहिए उसी हिसाब से करेंगे। देखिए हाफ बाउल पानी हमने ऐड कर दिया है इसमें और इसको चलाते हुए मिक्स कर देंगे। तो ये देखिए अच्छे से मिक्स हो गया। अब इसको हम पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट पर रख देंगे। इसमें डाल देंगे राई। देखिए पंद्रह मिनट हो चुका है, तो इसमें राई डाल देंगे। आप चाहें तो राई का छौंका भी बना के डाल सकते हैं, करी पत्ता वगैरह, मगर हमने नहीं, हम सिंपल तरीके से बनाते हैं क्योंकि करी पत्ता सबके घर में नहीं होता है, इस वजह से। तो इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, ठीक है तो चलिए बनाते हैं अपने डोसे, शुरू करते हैं। तो जिस हिसाब से हमें डोसे बनाने हैं उसी हिसाब से हमने देखिए कुछ बूंद ऑयल की लगा दी है अपने नॉन स्टिक पैन पर और पूरा ग्रीस कर दिया है तवे को। और इस पर अब हम डाल देंगे पानी की छींटे, जैसे कि हम डोसा बनाते हैं इसका बैलेंस करने के लिए हीट इसकी। तो ये देख सकते हैं, अब हम नॉर्मली जैसे डोसा फैलाते हैं उसी तरह से हम पतला पतला सा डोसा इस पर फैला देंगे। हाँ, चावल और दाल का जो डोसा फैलाते हैं वो कुछ ज़्यादा ही पतला फैल जाता है, इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ा सा रहेगी थिक, लेकिन ये बहुत टेस्टी और बहुत हेल्दी लगता है। तो देखिए उसी तरह से फैला रहे हैं, कहीं पर अगर मोटा हो जाता है या कहीं पर पतला हो जाता है तो उसको आप बैलेंस भी कर सकते हैं। तो देखिए एक मिर्च की टुकड़ी टुकड़ा रह गया था वो इसमें रह आ गया है, तो देख सकते हैं। तो कोई भाई कोई नहीं, इसे ऐसे ही सिकने देंगे। तो देखिए ढक करके दो से तीन मिनट सिकने दिया है। और अब देखिए इसके ऊपर हम लगाएंगे ऑयल थोड़ा सा अपना। ये देख सकते हैं, आपको ऑयल गंदा लग रहा होगा मगर ऑयल गंदा नहीं है, क्योंकि इसमें हमने कुछ पूड़ियाँ सेकी थी बच्चों के टिफ़िन के लिए, वही ऑयल रखा था, बस वही उसी वही हमने लगा दिया है। तो ये देख सकते हैं अभी ये हमारा अच्छे से सिका नहीं है, इस वजह से छूट नहीं रहा है। तो इसको ज़बरदस्ती नहीं करना है वरना ये टूट जाएगा। तो इसको सिकने देते हैं अच्छे से, फिर हम इसको हटाते हैं। तो देखिएगा अभी एकदम से हट जाएगा। ये देखिए अच्छे से होने लगा है, ये छूटने लगे लगेगा अपने आप, तो ये अच्छे से हो जाएगा। तो देखिए ये देखिए कितनी आसानी से छूट रहा है और कितना पतला स्मूथ है इसका। वाव, इसका टेक्सचर आप देख सकते हैं कि कलर कितना प्यारा आया है हुआ है डोसे का। हमारे बच्चे तो देखते ही इसको खाने को मांग रहे थे। तो देख सकते हैं कितना प्यारा कलर आया है। कुछ बूंदें ऑयल की हम डाल देंगे और इसको ऐसे घुमाते हुए दोनों तरफ से सेक लेंगे। देखिए chawal ka dosa होता है वो एक साइड में सेका जाता है, मगर हम इसे दोनों साइड में सेक लेंगे जिससे कि अच्छे से कुक हो जाए। तो देख सकते हैं ये अच्छे से कुक हो गया है और आप पतला देख सकते हैं कि कितना बारीक है। ये देखिए उठाने पर कितना सॉफ्ट लग रहा है। तो ये हम इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं कितना मोटा या कितना पतला है। तो आप देख सकते हैं। फिर से हम क्या करेंगे, हीट को नॉर्मल करेंगे। अब हम क्या करेंगे, इस पर ऑयल वगैरह कुछ नहीं लगाएंगे, ऐसे ही अपना बना लेंगे। देखिए ये नॉन स्टिक बर्तन होता है, उसकी यही फ़ायदा होता है कि आप उस पर ज़्यादा ऑयल का यूज़ ना भी करें ना, तब भी हमारा खाना बहुत अच्छे से बनता है और बहुत टेस्टी हेल्दी रहता है। तो ये देख सकते हैं उसी तरह से अच्छे से फैला दिया है। कहीं पर अगर मोटा या पतला रह गया है तो उसको सही कर लें आप। तो इसी तरह से देख सकते हैं, दोबारा भी देख सकते हैं, ऑयल को हम लगा देंगे ऊपर से और इसको ढक करके सेक लेंगे। आप इसका भी टेक्सचर देखिएगा, बिल्कुल यम्मी और टेस्टी रहेगा। तो कलर भी देख सकते हैं इतना अच्छा आएगा। देखिए ड्राई हो गया ना अच्छे से, तो इसको हम ऐसे ढककर सुखा लेंगे जिससे कि अच्छे से पक जाए। तो देखिए ये भी कितने अच्छे से कलर आया हुआ है और एकदम से फ्लिप करने पर फ्लिप भी हो गया। तो बहुत टेस्टी बहुत यम्मी बनकर तैयार होता है। इसी तरह से हम क्या करेंगे, सारे के सारे डोसे बना लेंगे और जाइएगा नहीं, लास्ट में हम इस पैन को साफ़ करने का एक नया ट्रिक बताएंगे आपको, जो कि आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा। तो देखिए कितने अच्छे से सॉफ्ट हो गया। तो देखिए डोसे हमारे बन चुके हैं। तो अब हम क्या करेंगे, पैन को हटाएँगे अपने हीट से और एक जिससे हमने ऑयल पोंछा था वही टिश्यू पेपर या नैपकिन जो भी हो वो ले लेंगे और अपने जो पैन को है अच्छे से इस तरह से पोंछ देंगे, क्योंकि ये अभी गर्म है तो जितना भी एक्स्ट्रा ऑयल या कुछ लगा है वो सारा का सारा टिश्यू पेपर या कपड़े में या नैपकिन पेपर पर आ जाएगा, जिससे कि हमारा तवा साफ़ हो जाएगा। ठंडा होने के बाद फिर धुलें। तो आप टोस्ट से देख सकते हैं कितने यम्मी और कितने टेस्टी लग रहे हैं इनको। तो आप ऐसे ही खा लें, किसी भी सांभर की ज़रूरत नहीं या किसी भी सब्जी वगैरह की किसी की भी ज़रूरत नहीं है। इतना टेस्टी, इतना यम्मी लगता है चाय के साथ या किसी भी तरह। हमारे बच्चे तो ऐसे ही खाते हैं, ना उनको चाय की ज़रूरत होती है ना किसी चीज़ की। तो आप देख सकते हैं, अगर हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो please like, subscribe and share करिएगा, अपने कमेंट ज़रूर शेयर करिएगा।
और भी किसी तरह की नॉलेज लेनी तो हमारा next channel Chhaya Mishra blog to.